आईए आज हम जानते हैं मुबाइल शॉप विवसाय स्थापित कर आप किस तरह मुनाफ़ा कमा सकते हैं मुबाइल शॉप एक ऐसा स्थान होता है जहाँ पर आपको सभी प्रकार के नए और पुराने मॉडल के मुबाई एक ही जगा पर खरीदने के लिए मिल जाते हैं कई मुबाइल शॉप वाले अपने विवसाय को और अधिक बढ़ा करने के लिए पुराने फोन को खरीदने की सेवा भी प्रतान करते हैं और वो इन पुराने मुबाईल फोनों को दूसरे कस्टमर को अपनी खरीदी हुई कीमत से थोड़ी अधिक कीमत पर बेच कर अपना कमिशन बचा लेते हैं इस तरह के विवसाय के लिए आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना होगा सबसे पहले कानूनी दाओ से बचने के लिए आपको कुछ प्रकार के लाइसेंस की ज़रूरत होगी जिसके तहट आपको GST पोर्टल पर रेजिस्टर करवाना होगा साथी आपको एक SSI सर्टिफिकेट लेना होगा इसके अलावा आपको अपने बैंक अकाउंट को पैंट कार्ट से जुड़वाना होगा GST पोर्टल पर रेजिस्टर करवाने पर आपको अपना GST नंबर प्रदान किया जाएगा जिसका इस्तिमाल आप आएकर विभाग के द्वारा होने वाली विभिन कारवाई से बचने के दोरान कर सकते हैं यदि आपका अधिक निवेश है तो आप एक बड़ी फ्रेंचाइजी से भी चुट सकते हैं बड़ी फ्रेंचाइजी में कुछ बड़ी कमपनियां जैसे कि Samsung, Apple, Oppo, Vivo, LG, Nokia, OnePlus, वर्तमान में Lenovo, Motorola, इत्यादी अब आपको ध्यान देना होगा कि आपकी सब बड़ी और popular mobile phone company के phone अपने distributor से किस तरीके से प्राप्त करें इसके लिए कई तरीके हो सकते हैं आप अपने क्षित्र में किसी ऐसे wholesaler के बारे में जानकारी प्राप्त करें जो कि आपको उचित कीमत पर mobile phone बेचने को तयार हो तथा साथ ही कभी भी उन phones को अपनी शौप पर बेचने के लिए इस्तेमाल ना करें जिनकी आपके क्षित्र में बिखने की संभावना बहुत कम होती है जैसे यदि आप किसी छोटे शेयर में अपना शौप लगाना चाहते हैं वहाँ पर Apple के phone को बेचना मुश्किल है क्योंकि शायद ही पूरे साल में आपको एक या दो गरा कैसे मिलेंगे जो कि आपके दुकान से phone खरी देंगे इस प्रकार के ख्षित्र के लिए सस्ते से सस्ते जैसे company के phone को बेचे जो कि 10,000 रुपे तक के कीमत में मिलते हो किसी भी बड़ी franchise से जुडने का फायदा ये होता है कि आपके पास market में launch हुआ नया phone बेचने के लिए launch के कुछ दिन बाद ही पहुँचा दिया जाता है और आप उस franchise के एक premium group के हिस्सेदार भी बन जाते हैं अपने mobile phones को अधिक संख्या में विकवाने के लिए वो franchise आपको अलग प्रकार की ट्रेनिंग भी दी जाती है जिसमें आपकी communication skill और marketing के skill को सिखाया जाता है चाहते हैं तो उसके लिए आपको अधिक किराया देना पड़ेगा साथी आपको दूसरी mobile shop से competition भी जेलना होगा यदि आप एक नए mobile shop लगाते हैं तो आपको promotion के लिए भी पैसे खर्च करने पड़ेंगे जो कि आपकी लागत को बढ़ाएंगे हम राजस्तान के जैपूर जिले क्षेतर को आधार मानकर आपको लागत बताएंगे जिसे आपको अपने क्षेतर के अनुसार निर्धारित कर सकते हैं इसके लिए आपको एक shop के क्षेतर की जरूरत होगी जो की कम से कम 300 square feet की होनी चाहिए आपको जैपूर में इतने बड़े क्षेतर के लिए 30 से 40,000 रुपे प्रती महीने का किराया चुकाना होगा अपनी दुकान को लगाने के लिए आपको कुछ interior setup कॉस्ट भी चुकानी होगी जैसे कि यदि आप अपनी दुकान में कोई glass door या फिर cardboard floor पर लगाई जाने वाली marble, lightning, electricity, ceiling का का बारे तथा computer printer और billing इन सब चीजों को जोड़कर आपको लगवर 5,000,000 रुपे का खर्चा आएगा इसके बाद यदि आप किसी franchise से जूड़ते हैं तो वो भी आप से advance में कुछ पैसा लेते हैं जैसे कि यदि आप Samsung के ही mobile phone से अपने shop पर बेजना चाहते हैं तो उसके लिए Samsung आप से 10-15,000,000 रुपे तक का चार्च करता है जिसके बदले में वो आपको franchise देता है franchise लेने के फायदे हमने आपको पहले ही बता दिये हैं इस प्रकार यदि आप इसे एक बड़े लेवल पर शुरू करना चाहते हैं तो आपको 20,000,000 रुपे तक क्या निवेश करना पड़ेगा प्रन्तु बीना franchise से जुड़े आप आसानी से 5,000,000 रुपे से 6,000,000 रुपे तक mobile shop का विवसाइश शुरू कर सकते हैं आईए अब हम जानते हैं कि आपको कितना मुनाफ़ा हो सकता है नए model के mobile phones को बेशने पर आपका profit margin लगबग 3-5 प्रतिशत होता है जबकि पुराने model के mobile phones से बेशने पर आपको मिलने वाला profit margin 10-15 प्रतिशत होता है आईए अब एक दिन का उधारन मानकर मुनाफ़ा काउंट करते हैं इस प्रकार यदि आप इस estimate को ध्यान में रखकर चलें तो आप प्रतिदिन लगबग 64,000 तक के कुल mobile phone बेच पाएंगे जिसमें से आपका profit margin लगबग 5% तक होगा जो कि लगबग 3,000 रुपए तक होगा कई भार तेवहारों के दोरान आपकी shop पर आने वाले ग्राहक भी जादा होंगे जिससे की आपका turnover और भी जादा होगा इस प्रकार प्रतिदिन 3,000 रुपए की राशी को यदि हम एक महीने के आधार पर जोड़ें तो ये लगबग 1-3,000 रुपए के बीच में आता है इस तरह आप 6-7,000 रुपए तक का निवेश कर 1,000 रुपए असानी से मुनाफ़ा कमा सकते हैं और यदि आप बड़ा यानि की 20,000 रुपए तक का निवेश करते हैं तो आप असानी से प्रति महीने 2,000 रुप तक का मुनाफ़ा कर पाएंगे देखने में भले ही ये राशी आपको बड़ी लगी प्रन्तु ये मुनाफ़ा असानी से कमाया जा सकता है जरूरत है तो थोड़े बहुत निवेश और आपकी मेहनत तथा लगन की